जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल pintu once more में। और आज का वीडियो आपका झारखण्ड सामान्य अध्ययन का MOCK TEST 9 होने वाला है। इससे पहले वाला यदि आप सेशन नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल में जाके विजिट कीजिए, वहां से आप आसानी से देख सकते हैं। और दोस्तों यह सेशन आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आपका जो भी इस सेशन में आपका क्वेश्चन कराया जा रहा है वो आपका JSSC के आने वाले एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। तो यह सेशन में आप लास्ट तक ध्यान से बने रहिएगा। पता नहीं दोस्तों कौन सा क्वेश्चन कब आपके सामने आ जाए। यदि आप इस सेशन को अच्छा से ध्यान से देखे हुए रहेंगे तो वो क्वेश्चन को आप आसानी से सही कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आप हमारे इस चैनल पे पहली बार आए हुए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। और आपका माइंड में कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमारे कमेंट में पूछना मत भूलिएगा, हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे। और दोस्तों कल से आपका नया सेशन स्टार्ट होने वाला है, तो यह चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाला आपका JSSC एग्जाम की तैयारी में। तो यह चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बिना कोई देरी के दोस्तों अब इस सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला दोस्तों आपके सामने है, हो जनजाति के लड़कों ने कब मेजर रफसेज की सेना पर भीषण आक्रमण किया था? यदि आप झारखंड का इतिहास पढ़े होंगे तो आपको यह पता होगा। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, 6 अप्रैल 1820 ईस्वी में किए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दूसरा दोस्तों आपके सामने है, गंगा नारायण सिंह के पक्षकार निम्न में से कौन भूमिज नेता थे दोस्तों? यदि इसका आंसर आप जानते हैं दोस्तों कमेंट में जरूर बताएं। ठीक है, साथ में कमेंट भी करते जाएं, इससे आपको यह पता चलेगा कि आप कौन सा क्वेश्चन का आंसर जानते थे और किसका नहीं जानते थे। और दोस्तों यदि आप इस सेशन का पूरा पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको हमारा टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर ज्वाइन होइए, वहीं से आप इसका पीडीएफ डायरेक्ट अपना फ़ोन में ही भी डाउनलोड कर सकते हैं और साथ में रिवीजन कर लीजिएगा। उससे आपका यह सारा का सारा क्वेश्चन जितना भी कराया जा रहा है वो आपका हमेशा माइंड में सेट हो जाएगा। तो दूसरा नंबर का क्वेश्चन आप बताएं दोस्तों, आंसर बताएं इसका। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों आपका गद्दरी सरकार ये भी थे, सुरा नायक ये भी थे, बुल्ली महतो ये भी थे दोस्तों। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सभी के सभी हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर आपका। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा दोस्तों आपका आपके सामने है, तंतुवाद्य यंत्र इनमें से कौन सा है दोस्तों? ठीक है, आप किसको तंतुवाद्य यंत्र कहते हैं? देखिए फर्स्ट में क्या बोल रहा है, जिन वाद्यों में तार से ध्वनि उत्पन्न होता है दोस्तों उसको तंतुवाद्य यंत्र बोलते हैं, बात सही है। ठीक है, ये सही है दोस्तों। ठीक है, जिन वाद्यों में तांत या तार से कंपन कर ध्वनि उत्पन्न की जाती है उसको तंतुवाद्य यंत्र बोलते हैं। तो दोस्तों तो ये इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ए बी दोनों हो जाएगा दोस्तों।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर देखिए फोर में क्या बोल रहा है, सूची वन को सूची टू में सुमेलित कीजिए। ठीक है, तो आपको देखिए आप यहाँ पे स्टेडियम का नाम दिया गया है और स्टेडियम कहाँ पे वो जगह दिया गया है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे मिलान करना है। ठीक है, तो मिलान कीजिए। जमशेदपुर में कौन सा स्टेडियम है दोस्तों? जमशेदपुर में आपका किनन स्टेडियम है। ठीक है, रांची में आपका शताब्दी स्टेडियम है। ठीक, फिर बिरसा मुंडा स्टेडियम भी रांची में दोस्तों, और रांची में ही जयपाल सिंह मुंडा का स्टेडियम है। ठीक है, तो यह सीधा सीधा है दोस्तों। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर फाइव दोस्तों, असुंता लकड़ा का संबंध किस खेल से है? और दोस्तों हम इस सेशन को ना थोड़ा फास्ट ले रहे हैं, क्योंकि यदि हम सारा क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते रहेंगे तो यह तो यह सेशन आपके लिए बहुत ही लंबा हो जाएगा और आपको बोरिंग फील होगा दोस्तों। इसलिए हम इसको फास्ट एकदम सिर्फ क्वेश्चन का आंसर बताते हुए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराने का प्रयास कर रहे हैं। तो यह सेशन में आप बने रहिएगा लास्ट तक। चलिए इसका आप आंसर बताएं, असुंता लकड़ा का संबंध किससे है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा हॉकी से है। ठीक है, ये हॉकी के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं दोस्तों असुंता लकड़ा। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है, झारखंड का कौन सा जिला जो है पश्चिम बंगाल को स्पर्श करता है, यहाँ से बताएं आप। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे पूर्वी सिंहभूम। ठीक है, पूर्वी सिंहभूम का आपका प्रशासनिक क्षेत्र कौन सा है दोस्तों? ठीक है, पूर्वी सिंहभूम का प्रशासनिक क्षेत्र बताएं आप। तो इसका प्रशासनिक क्षेत्र पूर्वी सिंहभूम का देखा जाए दोस्तों तो आपका हो जाएगा जमशेदपुर। ठीक है, और पूर्वी सिंहभूम जो झारखंड का जिला है इसमें से ये बंगाल को स्पर्श करती है। ठीक, चलिए next question, question number seven, Jharkhand राज्य के अधिकांश चट्टानों का विस्तार किस से किस दिशा में दोस्तों, आपको यह बताना है। झारखंड राज्य में अधिकांश चट्टानों का विस्तार देखा जाए तो आपका पूर्व से पश्चिम की ओर है दोस्तों। ठीक है, पूर्व से पश्चिम की ओर आपका झारखंड में अधिकांश चट्टानों का विस्तार पाया जाता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका आठवां है दोस्तों, जामताड़ा जिले में किसके नेतृत्व में व्यापक आंदोलन चलाया गया था दोस्तों? जामताड़ा में किसके नेतृत्व में व्यापक आंदोलन चलाया गया था दोस्तों? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सत्यकाली बाबू के द्वारा। ठीक है, आपका क्वेश्चन नंबर नाइन्थ दोस्तों देखा जाए यहाँ पे से, हजारीबाग के विद्रोह सैनिक के द्वारा अठारह सौ सत्तावन लड़ाई में पांडे गणपत राय को निम्न में से कौन सा पद सौंपा गया था दोस्तों, आपको यह बताना है। ठीक है, हजारीबाग विद्रोह सैनिक के द्वारा अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में गणपत राय को कौन सा पद सौंपा गया था? तो यहाँ पे देखा जाता आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सेनापति का पद इनको सौंपा गया था। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, हो जनजाति के लोगों ने जब कंपनी की अधीनता स्वीकार कर ली तो वफादार बने रहने के लिए इन्होंने कितना रुपए कर देने का स्वीकार किया था दोस्तों? ठीक है, तो इसका देखा जाए तो आपका क्वेश्चन का आंसर आपका आठ अन्ना भी होगा, पचास पैसा भी होगा दोस्तों, और एक रुपया भी होगा। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सब आपका उपयुक्त सभी में सभी होगा दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, झारखंड के किस जिले में सोन नदी बहती है दोस्तों? यदि इसका आंसर जानते तो आप बताएं कमेंट में। ठीक है, झारखंड में किस जिले में सोन नदी बहती है दोस्तों? आपको हम बता दें कि जो सोन नदी है झारखंड में आ, सिर्फ बॉर्डर को प्रवेश करती है दोस्तों, सिर्फ बॉर्डर को आ, छूते हुए निकलती है। ठीक है, और यह देखा जाए तो कौन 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 जिला का बॉर्डर ये पर छूती है दोस्तों? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका पलामू एवं गढ़वा जिला का सिर्फ बॉर्डर छूती है, झारखंड में पूरी अच्छी तरह से प्रवेश नहीं करती है दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे कथन दिया गया उसमें विचार करके बताएं कौन क्या होगा। सो देखिए फर्स्ट में क्या बोल रहा है, जनजातीय अर्थव्यवस्था का मूल आधार जो है कृषि होता है दोस्तों। ठीक है, जितने भी जनजातीय लोग हैं उनका मूल आर्थिक आधार क्या होता है, कृषि। ठीक है, तो ये इसका राइट होगा दोस्तों, ये सही बात है। झारखंड के जनजातियों का प्राचीन धर्म जो है सरना धर्म है दोस्तों। ठीक है, तो ये भी बात सही है दोस्तों। ठीक, जनजातियों में अंतिम संस्कार को शव गाड़ने, दफनाने व शव को जलाने की प्रथा प्रचलित है, ये तो ये भी बात सही है दोस्तों। तो यह देखा जाता है एक दो तीन, तीनों तीनों सही है, तो आपका यहाँ पे डी आंसर सही होगा दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, भूषण सिंह के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है दोस्तों? देखा जाता है यहाँ पे ये पलामू के चेरो राजा थे। ठीक है, तो ये बात सही है। ठीक है, भूषण सिंह इससे चेरो जनजाति के थे, ये भी सही है दोस्तों। अठारह सौ दो में उन्हें फांसी दी गई थी। ठीक है, भूषण सिंह को अठारह सौ दो में अंग्रेजों के द्वारा फांसी दी गई थी दोस्तों। ठीक है, ये बात सही है। ठीक, और डी में देखिए क्या बोल रहा है आपका, इन्होंने मेक इन इंडिया नामक संस्था का स्थापित किया था दोस्तों। तो ये बात यहाँ पे गलत दिया गया है और ये क्वेश्चन का आपका right answer option number D ही होगा दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी ही इसका राइट होगा, क्योंकि यहाँ असत्य छांटना था दोस्तों आपको। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह दोस्तों आपके सामने है, अखिल भारतीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी दोस्तों, ये बताएं यदि जानते हैं तो। यार इसका स्थापना देखा जाए तो ये कार्तिक उरांव के द्वारा किया गया था दोस्तों। अखिल भारतीय विकास परिषद की स्थापना देखा जाए तो कार्तिक उरांव के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? तो आपका ये ऑप्शन नंबर बी होगा दोस्तों, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए दोस्तों। ठीक है, आपको कथन यहाँ पे दिया गया है, इसमें आपको विचार करनी है। देखिए फर्स्ट में क्या है, भूमिज विद्रोह का आरंभ अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ। चलिए ये बात सही है। मुंडा विद्रोह के परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ आठ में ही काश्तकारी अधिनियम पारित हुआ था दोस्तों।
ठीक है, तो ये 1908 में हुआ था, बात सही है दोस्तों। और घटवाल विद्रोह 1775 को प्रारंभ हुआ, तो ये बात यहाँ पे गलत दी गई है दोस्तों। तो ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका देखा जाए तो क्या होगा, और घटवाल विद्रोह देखा जाए तो आपका दोस्तों आप सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में शुरुआत हुआ था। ठीक है, यहाँ पे 1775 है दोस्तों, तो ये यहाँ पे गलत है, तो आपका सही एक और दो होगा, तो केवल एक और दो इसमें सी ऑप्शन आपका सही होगा दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका सोलह है। ठीक, देखिए उरांव समाज का युवा गृह को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, बताइए। यदि जानते हैं तो कमेंट में आप जरूर बताएं इस सबका आंसर आप। देखिए उरांव समाज का जो युवा गृह होता है दोस्तों उसको धूमकुड़िया कहा जाता है दोस्तों। ठीक है, जहाँ पे उरांव समाज के जितने भी युवा लोग होते हैं वहाँ पे उनको अपने धर्म के प्रति, अपने समाज के प्रति संस्कार को सिखाया जाता है दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित में कौन सी असुर जनजाति की उपजाति है दोस्तों? तो इसका देखा जाता है आपका अगड़िया ये भी है, वीर असुर ये भी है दोस्तों, बिरजिया असुर ये भी है, सब असुर की उप जनजातियां हैं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी के सभी होगा, उपयुक्त सभी होगा दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्न में से किस पूजा केवल पुरुष ही भाग लेते हैं दोस्तों? ठीक है, निम्न में से किस पूजा को सिर्फ पुरुष लोग ही भाग लेते हैं? तो आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए होगा, रजशाही नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ सूर्यशाही होगा दोस्तों, यहाँ पे सूर्यशाही होगा। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा गलत लिखा गया, आप यहाँ पे सुधार कर लीजिएगा। सूर्यशाही जो भी पूजा होता है ये इसमें सिर्फ पुरुष लोग ही भाग लेते हैं। निम्न में से किस मेले की शुरुआत नागवंशी शासनकाल में हुई थी दोस्तों, ये बताएं आप। यहाँ पे मेला आपको दिया गया है, इसमें यह बताना है आपको कि निम्न में से किस मेले की शुरुआत नागवंशी राजाओं के द्वारा हुआ था दोस्तों। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा इंद्र जतरा मेला। ठीक है, इंद्र जतरा मेला नागवंशी राजाओं के शासनकाल में शुरुआत की गई थी दोस्तों। ठीक है, ये आप ध्यान में रखिएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर बीस, झारखंड ग्राम पंचायत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, इसमें आपको बताना है क्या सही है क्या गलत है। सर देखिए क्या बोल रहा है, झारखंड में त्रिस्तरीय पं, पंचायत व्यवस्था के अंतर्गत पंचायत राज अधिनियम की धारा दो के अनुसार ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद शामिल है। ठीक है, तो ये बात सही है। ठीक, चलिए राज्य में प्रथम पंचायत चुनाव झारखंड पंचायती राज अधिनियम 2001 के आधार पर 2010 ईस्वी में संपन्न हुआ था, ये भी बात सही है दोस्तों। तो ये दोनों के दोनों सही है। ठीक, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्न में से किसे छोटा नागपुर चित्रकला शैली में निपुणता प्राप्त है दोस्तों? ठीक है, आपको यह बताना है। ठीक, निम्न में से किसे छोटा नागपुर चित्रकला शैली में निपुणता प्राप्त है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, हरेन ठाकुर को। ठीक है, हरेन ठाकुर जो है दोस्तों छोटा नागपुर में चित्रकला शैली में निपुणता प्राप्त है इनको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 दोस्तों आपके सामने है, मर्दाना झूमर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक पुरुष प्रधान दमदार नृत्य है, बात सही है। चलिए, इस नृत्य के प्रसिद्ध नर्तक मुकुंद नायक है दोस्तों, हाँ ये बात सही है। ठीक है, यह नृत्य इंद मेला जतरा मेला के अवसर पर आयोजित किया जाता है, ये भी सही है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, एक दो तीन, तीनों तीनों सही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने देखिए, क्वेश्चन नंबर तेईस दोस्तों आपके सामने है। इसमें क्या पूछ रहा है आपको, देखिए, शारदीय दुर्गा उत्सव के अवसर पर मां छिन्नमस्तिका मंदिर में किस आदिवासी समूह द्वारा सबसे पहले पूजा की जाती है दोस्तों, यह बताना है। किस आदिवासी समूह द्वारा छिन्नमस्तिका मंदिर में सबसे पहले पूजा की जाती है? तो ये इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, संस्थानों द्वारा सबसे पहले पूजा की जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिए, चौबीस नंबर में क्या पूछ रहा है, कैथा शिव मंदिर कहाँ पे स्थित है दोस्तों? तो आपका देखा जाए तो इसका राइट आंसर आपका कैथा शिव मंदिर, जो भी रामगढ़ के होंगे उनको पता होगा दोस्तों, यह इस रामगढ़ में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मुरली बनाम तुराहा और टूल एवं भैर का उदाहरण क्या है दोस्तों, यह किस प्रकार का है? तो यह एक वाद्य यंत्र है दोस्तों। क्या है ये? देखा, मुरली बनाम तुरहा टूल एवं भैर, ये सभी के सभी क्या है, एक बजाने वाला यंत्र है दोस्तों, वाद्य यंत्र है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, देखिए क्वेश्चन नंबर 26 दोस्तों आपके सामने है, नागपुरी फग फग शतक लाल रंगना एवं झूमर के रचनाकार कौन है दोस्तों? ठीक है, इसका देखा जाए तो राइट आंसर आपका हो जाएगा धनी राम नहीं होगा दोस्तों, ये घनी राम होगा, घासी राम होगा। ठीक है, घनी राम नहीं होगा, यहाँ पे घासी राम होगा, इसको आप ध्यान में रखिएगा, दोनों में कंफ्यूजन होता है कभी कभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, पंचपरगनिया भाषा के क्षेत्र में शिष्ट साहित्य एवं आरंभिक कवि किसे माना जाता है दोस्तों? ठीक है, देखा जाए तो इसका राइट आंसर आपका वी नंद होगा दोस्तों। ठीक, ये एक देखा जाए तो ये सिल्ली के राजा थे दोस्तों। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आपके सामने है, निम्न में से कौन सी सृष्टिधर सिंह की रचना है दोस्तों? ठीक है, निम्न में से कौन सी सृष्टिधर सिंह की रचना है? ये इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मानभूमेक।
ठीक है, इसका राइट आंसर आपका मानभूमिक होगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका उनतीस आपके सामने है। कांच के तूफान के कहानी संग्रह के लेखक कौन है दोस्तों? ठीक है, कांच के तूफान जो है यह कहानी संग्रह, इसका लेखक कौन है? तो इसका लेखक आपका दोस्तों शिवचंद्र शर्मा है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, और इतना ही क्वेश्चन आज कराएंगे। जोन्हा जलप्रपात निम्न में से किस नदी पर स्थित है दोस्तों? और जोन्हा जलप्रपात को और किस नाम से जाना जाता है ये बताएं आप, कमेंट में बताएं। और इसका देखा जोन्हा जलप्रपात है दोस्तों आपका राढ़ू नदी पे है। ठीक है, और जोन्हा जलप्रपात जो है इसको गौतम धारा के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। ठीक है, गौतम धारा के नाम पे। और गौतम धारा क्यों नाम पड़ा है दोस्तों? क्योंकि यहाँ जो थे महात्मा बुद्ध जी आके यहाँ पे स्नान किए थे, इसीलिए इनको गौतम नाम, गौतम धारा के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, कभी कभी ये ऐसे घुमा के भी पूछता है। ठीक, तो दोस्तों आज का सेशन में इतना ही क्वेश्चन कराएंगे। यदि इस सेशन आपको पसंद आया होगा तो इस सेशन को आप लाइक कीजिए, और आप यदि अभी तक भी आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि कल से आपका झारखंड से JSSC CGL से आधारित आपका अलग बैच शुरू करने वाले हैं, जिसमें आपका झारखंड का पूरा इतिहास, झारखंड का संस्कृति सभी के सभी कवर करने वाले हैं। तो यह चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाला है दोस्तों। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।